गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम है राहुल और मैं दूंगा आपको हिंदी ग्रामर का प्रैक्टिस सेट, प्लस इसमें होंगे करंट अफेयर के क्वेश्चंस आखिरी में, ठीक है। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, कंटिन्यू बने रहिएगा आखिरी तक। संधि देखो, इस कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि, ठीक है। अब एक चीज़ याद रखना, संधि का विलोम पूछा जाता है, बहुत सारे लोग विच्छेद कर देते हैं मगर विग्रह होगा। संधि का विलोम क्या होगा, विग्रह। ये चीज़ याद रखने वाली है। दुष्परिणाम पूछ रहा है, इसमें कौन सी है। जब भी श, श या श आए तो इन्हें हटा के इसके स्थान पर विसर्ग लगा देना, तो दोहधन परिणाम हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसका, दोहधन परिणाम। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा स्त्रीलिंग नहीं है, केवल दो ही लिंग है हिंदी में, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। तो देखो, बलिदान दिया जा रहा है, हमारी गाड़ी, संसद अच्छी है, अहिंसा, अहिंसा करनी चाहिए, ठीक है। तो कौन सा इसमें स्त्रीलिंग नहीं, बलिदान किया जा रहा है, बलिदान किया जा रहा है, आंसर हो जाएगा डी। ये पुल्लिंग है, क्या है, पुल्लिंग है। नेक्स्ट, आतंकवाद एक हिंसक व्यवहार है, वाक्य में उद्देश्य बताना है। उद्देश्य क्या होता है, जैसे राम जाता है, जिसके बारे में बात कही जाती है ना वो उद्देश्य होता है। जैसे राम जाता है, इसमें उद्देश्य क्या है, राम। ऐसे इसमें कौन सा है, आतंकवाद। आंसर हो जाएगा ए। वाक्य के ना दो अंग होते हैं, एक तो होता है उद्देश्य, एक होता है विधेय, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, इसमें से किस विकल्प में भाववाचक संज्ञा नहीं है, क्या नहीं, भाववाचक संज्ञा नहीं है। तो देखो, आंतरिक मामला होता है, आंतरिक क्या होता है, मामला, तुरंत दिख गया मुझे एक ही सेकंड। तो आंतरिक क्या हो जाएगा, ये तो विशेषण हो जाएगा, ठीक है। और बाकी लाचारी, स्थिरता, बेबसी, देखो मैं बहुत बेबस हूँ, बेबस क्या होता है, बेबस होता है विशेषण, बेबस से बनता है बेबसी, ये होगी भाववाचक, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी। कौन सी भाववाचक नहीं है, आंतरिक। आंतरिक क्या है, विशेषण है। विशेषण चार प्रकार का होता है, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक, सार्वनामिक, जीएसपीएस। नेक्स्ट, चमगादड़ के घर आए मेहमान, चमगादड़ के घर आए मेहमान, हम भी लटके तुम भी लटको। देख रहे, मुझे अच्छा लगा ये क्वेश्चन। तो गरीब व्यक्ति का, गरीब व्यक्ति क्या आवभगत करेगा, गरीब व्यक्ति एक तो खुद ही गरीब है यार, क्या आवभगत करेगा वो, क्या तुम्हें मतलब गरीब व्यक्ति आवभगत कर सकता है, ठीक है। वो तो खुद ही कंगाली में आटा गीला वाला हिसाब चल रहा है उसका तो, ठीक है। तो गरीब के घर आए मेहमान, हम भी लटके हुए हैं, तुम भी लटक जाओ, ठीक है। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे शेयर करना, ठीक है। आंसर डी होगा, शेयर करना और प्लीज़ दोस्तों से कहना एक बार देखें, अच्छी लगे क्लास तो फिर आया, नहीं तो कोई बात नहीं। एक वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ, किसमें क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है बताओ। देखो दौड़ना, ये है ना दौड़ना, दौड़ने की विशेषता क्या है, तेज, ये तो हो गया क्रिया विशेषण, ठीक है। जब भी कहीं दुरुक्ति हो जाए वो होती है क्रिया विशेषण। और वैसे भी आना, ये क्या है, ये क्रिया है, ठीक है। गिरना कैसे अचानक से, तो ये भी है। तो इसमें जो आंसर हो जाएगा ना बी, इसमें क्रिया विशेषण नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें पूछ रहा है कि किस क्रम में सही नहीं है। रेलगाड़ी, रेल की गाड़ी, रेल पर चलने वाली गाड़ी, ठीक है। पुरुषोत्तम, पुरुषों में उत्तम, ठीक है। तो पुरुषों में उत्तम क्या निकल के आ रहा है? पुरुषों में उत्तम, तो क्या होता है? कौन सा कारक चिन्ह? अधिकरण, तो ये हो जाएगा अधिकरण तत्पुरुष समास, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी, बहुब्रीहि नहीं होगा ये, तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। पंकज लोचन, पंकज मतलब क्या होता है? कमल, लोचन मतलब होती है नए नेत्र, पंकज के समान नेत्र, तो विशेषता बता रहा है, तो इसमें विशेषण विशेष्य होता है। अब भाई में पहला पद या पूर्व पद प्रदान होता है, इसमें दूसरा या उत्तर पद प्रदान होता है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, इसमें पूछ रहा है कि शिव के पर्यायवाची सही नहीं है, किसमें नहीं होता? तो देखो रुद्र, काम रिपु, काम पता है जानते हो किसे कहते हैं? काम कहते हैं इसे कामदेव को। रिपु मतलब जो उस मतलब उसका वो कर दिया था संहार, कामदेव को बस में कर लिया था ना शिव जी ने, याद है। जटाधर, इनकी जटाओं में मतलब बालों में क्या रखी है? जटाओं में गंगा जी रखी है, इसलिए जटाधर कहते हैं। गंगाधर, गंगा जी को धरा हुआ है इन्होंने, ठीक है। रुद्र कहते हैं ना, गुस्सा आ जाता है इन्हें, रुद्र। चंद्रमौली, चंद्र है मौली पे इसके, इनके चंद्र भी है इनके पास, ठीक है। ओम त्र्यंबकम यजामही ये बोलते हैं ना, तो ये भी त्र्यंबकम। नटराज, नटराज की मूर्ति है ना, किसकी है वो? शिव जी की। भोलेनाथ की तो सबको पता होगा। त्रिपुरारी, ये तो बहुत ज़्यादा जाना जाता है। उरग भूषण, ठीक है। पिनाकी, पिनाकी क्या है इनका? पिनाकी इनका है क्या? जो धनुष, धनुष है, ठीक है, पिनाक, तो उससे बन जाता है पिनाकी, ठीक है। अब देखो इसमें जो हिरण्यगर्भ है ना, हिरण्यगर्भ किसका है? ब्रह्मा जी का ही। किसका है? ब्रह्मा जी का। हिरण्यगर्भ किसका पर्यायवाची है? ब्रह्मा जी का, ठीक है, याद रखना ये। तो ये वाला इसमें गलत है, क्योंकि इसमें कौन से शब्द सही नहीं, इसमें ये। बाकी शूलपाणि, कृपाली, मृत्युंजय ये तो हैं शिव जी के, केवल हिरण्यगर्भ नहीं था। ब्रह्मा जी के और कितने पर्यायवाची आपको याद हैं, तो ये आप प्लीज़ लिख के बताएँगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? देखो तो, तक, भी, इन सब में तो हुआ ही, इसमें नहीं हुआ है, आंसर हो जाएगा बी। निपात कितने होते हैं? नौ। अतिरिक्त बल प्रदान करते हैं ये, क्या करते हैं? अतिरिक्त बल, सॉरी। नेक्स्ट, उन्मूलन का विलोम क्या होगा? उन विलोम मतलब होता है विपरीत, ठीक है। उन्मूलन का हो जाएगा रोपण, उन्मूलन मतलब होता है उखाड़ना, रोपण मतलब होता है लगाना। ईवीएस में बहुत सुना होगा ना। अच्छा, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब मनाते हैं बताना, अगर ईवीएस पढ़ते हो तो आप लोग, ठीक है। उत्कर्ष का अपकर्ष हो जाएगा, उत्थान का पतन हो जाएगा, उन्नति अवनति, ठीक है। नेक्स्ट, शब्दकोश में बताना है कि क्रम से लगाओ। शब्दकोश देखा है कभी, उस तरीके कैसे आता है, इसमें क्रम से आते हैं ना, तो एक चीज़ आता है, हमेशा शुरुआत ना अनुस्वार से होती है, फिर क्या आता है अनुनासिक, आखिरी में आता है अधूरा। तो देखो ये सबसे पहले आएगा, सबसे अच्छी जल्दी निकालने की ट्रिक बता रहा हूँ, तो ये दोनों तो होगा नहीं, ये होगा या ये होगा, आखिरी में ये अधूरा आता है, अधूरा वर्ण, तो ये यहाँ आ गया, आंसर हो जाएगा ए। बीच वाले तीनों देखने की जरूरत ही नहीं, सीधे ऑप्शन से निकाल लिया करो। नेक्स्ट, देखो, नासा के वैज्ञानिक सूर्य ग्रहण का नज़ारा देख रहे थे। मैंने बताया ना, रहा कभी भी आ जाए ना तो ये किसमें होता है? अपूर्ण। अपूर्ण कह लो या तात्कालिक कह लो, एक ही बात है। रा, वो कहते हैं ना, गंगाधरी शक्तिमान है, वो वाली बात है। अपूर्ण या तात्कालिक एक ही शब्द है, ठीक है? और था थी ते आ जाए तो मतलब भूत। तो देखो क्या होगा, अपूर्ण भूत ये रहा। हेतु हेतु मतलब क्या होता है? एक चीज़ दूसरे पे डिपेंड होती है। अगर वो आता, अगर वो पढ़ता तो पास हो जाता, ठीक है? नेक्स्ट नेक्स्ट है, इसमें से कौन सा ब्राह्मण का वाचक है? देखो, विप्र होता है, ये होता है, ये होता है, भूदेव होता है, स्वयंभू। स्वयंभू किसको कहते हैं? ब्रह्मा जी को कहते हैं। मैं बता रहा था ना ऊपर, ब्रह्मा जी को कहते हैं स्वयंभू, स्वयं से उत्पन्न हुए ना। और इन्हें और क्या कहता है? हिरण्यगर्भ। ऊपर हिरण्यगर्भ ही देखा था, हिरण्यगर्भा, गर्भा था या गर्भ था ये आप बताओगे, ठीक है? इतना आप बता देना, बाकी इसका आंसर हो जाएगा डी। और विप्र, द्विज, भूदेव, ये होता है। द्विज मतलब पता है क्या होता है? दो बार जन्म होता है ब्राह्मण का, एक बार तो माँ के गर्भ से होता है, एक बार जब वो शास्त्र पढ़ लेता है, शास्त्र कर लेता है तब, ठीक है, याद रखो। और द्विज और किसे कहते हैं? द्विज के और अनेक आरती पूछता है, तो पक्षी को कहते हैं द्विज। और दांतों के लिए आता है, दांत दो बार जन्म लेते हैं ना, बीस दांत ऐसे होते हैं जो आपके दो बार निकलते हैं, ठीक है। और इनका फॉर्मूला क्या होता है? टू वन जीरो टू दांतों का फॉर्मूला होता है। कैसे होता है? इंसीजर कहना है, प्रीमोलर, मोलर। अच्छा चलो छोड़ो, ये मैं क्या पढ़ाने लग गया आपको, ठीक है, इतना याद रख लेना। और आंसर इसका हो जाएगा डी, ब्रह्मा का पर्यायवाची है स्वयंभू, ठीक है। नेक्स्ट, साँझ और रात के बीच के समय को क्या कहते हैं? शाम हो रही हो और रात हो रही हो, इसके बीच को गोधूली बेला कहते हैं। जब गाय आती है ना वापस घर को तो धूल उड़ती हुई आती है, तो उसे कहते हैं, मतलब छः समथिंग पाँच से छः बजे के बीच आती हैं, से लेके सात बजे के बीच आती हैं, तो ये इसके बीच की जो बेला होती है, इसके बीच का टाइम पीरियड, उसे गोधूली बेला कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, देखो मणि और मणि का अंतर क्या है? मणि और मणि, ये मणि पता है क्या होती है? रत्न, और ये क्या होता है? सांप। देखो एक याद रखना, हम्म, एक होता है क्षमा, एक होता है क्षमा, ये होता है क्या? क्षमा करना किसी को, और ये वाला होता है पृथ्वी, ये होता है माफ करना, ठीक है, याद रखना, ये ये पूछा जाता है। अच्छा एक आप लोग ढूंढना, पानी और पानी, इन दोनों में क्या अंतर है, ठीक है, बताना अगर बता सको तो, नहीं तो मैं बता दूंगा अगली क्लास में। इसमें प्रेरणार्थक क्रिया बताना है, प्रेरणार्थक क्रिया, तो क्रिया ना रचना के आधार पर दो प्रकार की होती है, सकर्मक अकर्मक, ठीक है, याद रखना ये, ठीक। और प्रेरणार्थक कौन सी होती है? जब कर्ता खुद ना करके किसी और से काम करता है, लिटाना मतलब दूसरे को लिटा रहे हो, जगाना दूसरे को जगा रहे हो, और बुलाना दूसरे को बुला रहे हो, सीखना ये तो खुद कर रहे हैं ना, क्या कर रहे हैं इसमें? खुद कर रहे हैं, सीखना खुद सीख रहे हैं, तो इसमें नहीं है, आंसर क्या हो जाएगा? डी। डी प्रेरणार्थक नहीं है, बाकी ये तीनों प्रेरणार्थक है। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा भाववाचक संज्ञा शब्द है? इसमें कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा शब्द है? देखो जीत क्या है ये? जीत क्या है? भाववाचक है या भीतरी या वीरत्व या एकता? ये क्रिया से बना, सॉरी मैंने पढ़ा नहीं ना ढंग से, वही मैं कह रहा किसमें कंफ्यूजन क्या हो रहा है। क्रिया से बना, क्रिया किसमें लगेगी? जिसके पीछे ना लग जाए वो होती है क्रिया। और ना किसके पीछे लगता है? मुहावरों के पीछे लगता है। याद रख लेना, पूछ लूँगा ये मुहावरों के पीछे लगता है या नहीं लगता है। तो देखो जीतना, भीत, भीतना, वीरना, एक ना, किसके पीछे लगा सकते हो? जीत मतलब ना। क्वेश्चन नंबर पाँच, जिसके पीछे ना लगा सकते हो ना इन चार शब्दों में से, वही आंसर हो जाएगा। बताना कौन सा लगा पा रहे हो आप। नेक्स्ट, देख लो कितने अलग अलग मैं जगह से कल, क्वेश्चन कलेक्ट करता हूँ। जब आपको लगता होगा कि सर अभी तो स्लाइड ऐसी थी अब ऐसी आ रही है, तो ये ना अलग अलग जगह से क्वेश्चन कलेक्ट किए जाते हैं, इसलिए आ रही है। स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है? आम अच्छा है, सहयोग दिया जा रहा है, कगार अच्छा है, रुको, आम अच्छ, पति अच्छ, पति नहीं है, सॉरी पत्ती है, पत्ती अच्छी है, ठीक है, पत्ती अच्छी, तो आंसर क्या हो जाएगा? तो स्त्रीलिंग कौन सा ये? अच्छा पत्ती से याद आया दंपति, दंपति याद रख लेना, बड़ी की मात्रा आती है, याद कैसे रखोगे? पति, दम पति, पति दम है मेरे पति में, ठीक है, ऐसे याद रख लेना, ठीक है। अच्छा एक दो और बताऊँ ना आपको, एक होता है तदुपरांत, क्या होता है? तदुपरांत, ये बहुत पूछा जा रहा है आजकल, तदुपरांत, ये शुद्ध लिखना सीख लो। एक होता है प्रदर्शनी, प्रदर्शन ई, अब इसमें अशुद्ध कैसे कर देगा? ये इस तरीके से दे देगा, प्रदर्शनी कर देगा, तो आप लोग कर आओगे वो गलत हो जाएगा। प्रदर्शन ऐसे याद रखो, प्रदर्शन प्लस ई, प्रदर्शन प्लस ई, प्रदर्शनी, ठीक है, याद रखना। एक होता है, चलो आगे बताता हूँ नेक्स्ट, इसमें बताना है कि कौन से पर्यायवाची शुद्ध है, शुद्ध बताना है। तो अश्व का रवि सुत होता है, रवि मतलब क्या होता है? सूर्य, उसका पुत्र है। सैंधव होता है, है होता है, हया नहीं होता। इंद्र का मधवा सचिपति, अमरावती नहीं होता, पति होता है, अमरापति, अमरपति, अमर मतलब क्या है? देवता, उनके हैं पति। सची मतलब इनकी वो है पत्नी, उनके पति मधवा, ठीक है, ये बता दिए दोनों के। स्त्री रमणी कमनी भार है, ठीक है। अब देखो मधु मास होता है, मधु मास, इसलिए इसमें दिक्कत है, ये मास करना था। आंसर क्या हो जाएगा? ये सही है, सी सही है, बाकी सब बता दिए, क्या दिक्कत थी। नेक्स्ट, अब देखो मूक का बाचाल होता है, आर्ट्स का अनार्स, आर्ट्स किसका होता है? ऋषि, ऋषि से मिलके बनता है ऋषि। ऋषि में क्या प्रत्यय जोड़े कि आर्ट्स बन जाइए, आप बताना। योगी का क्या होता है? भोगी होता है, रोगी नहीं होता। योगी का क्या होता है? भोगी। आंसर हो जाएगा सी। अथ मतलब होता है शुरुआत करना, वो कहते इत का मतलब होता है खत्म करना। नेक्स्ट, इतिश्री करते हैं ना, इतिश्री हो गई, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें बताना है कौन सा गलत। त्योहार में ना एक मात्रा आती है, त्योहार, पड़ोसी और न्योछावर, इन सब में एक मात्रा आती है, ठीक है। अब देखो सदुपदेश होता है, क्या होता है? सदुपदेश। प्रदर्शन सही है, प्रतिनिधि में ना छोटी की मात्रा आती है, ठीक है। अब देखो भास्कर, दिनकर दिवाकर, दिनकर दिवाकर भास्कर, तीन तरीके से बोलते हैं ना सूर्य के पर्यायवाची। भास्कर तीसरे नंबर पे आता है तो शाह शाह शाह, तो यही वाला शाह आएगा हमेशा, याद रखना, इसमें बहुत गलती कराता है। तो ये सही है, अहोरात्र भी सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें ये, ठीक है।
ये बता दिया सदुपदेश आएगा और प्रतिनिधि में छोटी की मात्रा आएगी और त्यौहार में एक मात्रा आती है, ठीक है। और न्योछावर, न्योछावर एक मात्रा आती है इसमें भी। पड़ोसी में एक मात्रा आती है, याद रखना, ये बहुत गलती कराता है पड़ोसी भी, ठीक है। अब देखो इसमें कौन सा शुद्ध है बताना है। तो देखो कभी भी भीड़ ने नारे लगाए, उसके बाद क्या आएगा पहले बताओ, ये तो आएगा नहीं, इसके बाद तो अल्प विराम आना चाहिए पहले तो। और किसमें लिखी जाती है कोई भी बात, नारे वारे लगाते हैं तो किसमें बताओ, उद्धरण चिन्ह में। तो या तो ये होगा या ये होगा। अब देखो देखने वाली बात ये है कि पूर्ण विराम बाद में आएगा या कोष्टक से पहले आएगा, मतलब इसके उद्धरण से पहले, तो उद्धरण से पहले आता है। पूर्ण विराम कहाँ लगेगा, उद्धरण से पहले, तो आंसर हो जाएगा सी। याद रख लेना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगी और 99% गलत करके आएंगे इसे, ठीक है। नेक्स्ट, उसी दिन रामपुर में कपड़े बांटे जा रहे थे, कौन सा काल है, जा रहे थे, रहा था, रहे थे किस में आता है, मैंने बताया रहा क्या होता है, अपूर्ण, था क्या होता है बताओ, ये होता है किसमें, भूत। और भूतकाल के कितने भेद हैं, छः। तो अब क्वेश्चन नंबर दस जवाब दोगे आप, ऊपर भी समझाया था मैंने क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट, बहुवचन बताना है, बहुवचन कौन सा है, तो देखो प्राण, हस्ताक्षर, ठीक है, और आंसू, ठीक है, दर्शन, ये सब क्या होते हैं, ये हमेशा नित्य बहुवचन होते हैं। क्या होते हैं, नित्य बहुवचन, ठीक है। अब देखो पानी, ये तो द्रव्यवाचक है, ये तो हमेशा एक वचन होगा, द्रव्यवाचक एक वचन होता है, भाववाचक एक वचन होती है क्रिया, ठीक है। जयपुर क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, तो बुढ़ापा क्या है, भाव है, ऐसे याद रख लो। नेक्स्ट, इसमें संज्ञा और सर्वनाम का सही मेल है, पहले नंबर पर संज्ञा होगी फिर सर्वनाम होगा। कौन सा संज्ञा सर्वनाम, तो देखो ये तो संज्ञा है नहीं, ये तीनों सर्वनाम है, ये मतलब ये तीनों संज्ञा है तीनों, ठीक है। अब देखो ये सर्वनाम है नहीं, अब थोड़ा क्या होता है, परिमाणवाचक विशेषण होता है, तो ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। ऐसे निकाल लिया करो। नेक्स्ट, अलग सा मिलाना क्वेश्चन, मुझे भी कल अलग मिला। स्त्रीलिंग बताना है, देखो संघर्ष किया जा रहा है, साधना की जा रही है, यौवन बढ़ रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ये साधना की जा रही है। नेक्स्ट, देखो इसमें से विलोम बताना है, विलोम कौन सा सही नहीं है। खंडन मंडन होता है, उत्थान पतन, और देखो खंडन मंडन, देखो शुद्ध का विशुद्ध, देखो खंडन का मंडन होता है, ये सही है, स्थावर का जंगम होता है, उत्थान का पतन, मगर शुद्ध और विशुद्ध तो एक ही बात होती है। विशुद्ध का मतलब भी पता है क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा शुद्ध, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। मैं भी कंफ्यूज हो रहा था। खंडन का मंडन होता है, बिल्कुल सही बात है, इसे याद रख लेना, ये थोड़ा सा अलग सा है, इसे स्टार बना के लिख लेना, ठीक है। शुद्ध का विशुद्ध ये एक ही बात है, ये क्या होता है, ये दोनों पर्यायवाची हो जाएंगे, ठीक है, याद रख लेना। बाकी ये तीनों सही है, ठीक। कौन सा सही नहीं था, डी। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है कि कौन सा मुहावरा सही, कौन सा मुहावरा नहीं है। तो मैंने बताया ना, एक सेकंड लगाओगे जिसके पीछे ना ये मुहावरे, ये नहीं है, आ बैल मुझे मार। अब इसमें बताओ तुम्हें कोई टाइम लगा, मगर यार बच्चों मैं कहता हूँ ना, ट्रिक्स आपको याद करनी पड़ेंगी, छोटी छोटी बातें, छोटी मगर मोटी बातें, नंबर दिलाएंगे एक सेकंड में आपको।
इसमें बताना है कि संज्ञा और सर्वनाम बताना है। तो देखो राम सर्वनाम होगा नहीं, राम सर्वनाम होगा नहीं, ठीक है। अब देखो सुंदर, सुंदर क्या होता है? लड़का होता है, सुंदर लड़का, तो सुंदर क्या हो गया फिर? विशेषण हो गया, तो ये होगा नहीं, तो आंसर क्या हो गया ये। ईमानदारी क्या है? भाव है, भाववाचक है तो क्या है? एक वचन है, ठीक है, याद रखना। संज्ञा कितने प्रकार की होती है? तीन। किसके आधार पर? उत्पत्ति के आधार पर। व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। जातिवाचक दो तरीके से होती है फिर, द्रव्यवाचक और समुदायवाचक, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा अब ये ना किसके क्वेश्चन है? रीट के क्वेश्चन है, सबसे पहली बार जब वो रीट हुआ था। देखो वाह कितना सुंदर दृश्य है। वाक्य आठ प्रकार के होते हैं अर्थ के आधार पर, उसी के आधार पर दे रखा है। अब इसमें विस्मयादिबोधक दे रखा है ना, तो ये क्या हो जाएगा? विस्मयादिबोधक। चिन्ह लग रहा है ना विस्मयादिबोधक का, प्रश्नवाचक में इस तरीके का लगता है। फल को खूब पका होना चाहिए, तो देखो ये को है ना, कर्म के साथ आता है और फल क्या यहाँ पे करता है, तो इसीलिए को नहीं आएगा। तो किसकी अशुद्धि? कारक की। कारक कितने होते हैं हिंदी में? आठ, याद रखना। नेक्स्ट, मुहावरे का प्रयोग इसमें से किस विकल्प में सही हुआ है? राम तो अपनी अक्ल का दुश्मन है, सही है। उसकी मेहनत पर पानी गिर नहीं गया फिर गया, वह तो अपनी माँ की आंख का चांदनी तारा, तेरी शरारत से मेरी सांस में दम आ गया, तेरी शरारत से मेरी सांस में दम आ गया। अच्छा ये वाला आप बताना कि इसमें क्या गलती है, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है संयोजक से जुड़े हुए एक से अधिक साधारण वाक्य क्या होते हैं। संयोजक से क्या जुड़ते हैं? किंतु परंतु और एवं इसलिए वरना, संयुक्त होते हैं ना ये सब, तो देखो इसमें दे भी रखे हैं। अंधे के हाथ बटर लगना, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है बिना परिश्रम के अयोग्य को सफलता मिल जाए, मतलब किसी ने पेपर मतलब तैयारी नहीं करी, ठीक है, पेपर देने चला गया, नेगेटिव मार्किंग होती नहीं टीचिंग वाले में, ठीक है, और उसके सारे सही हो गए, तो उसे क्या करेंगे? अंधे के हाथ बटेर लग गई, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें बताना है कि किस श्रुतलेख में, श्रुतलेख होता है सुन के लिखना, रेफ वाली अभ्यास नहीं हुआ है। देखो कर्म में ये आ रहा है रेफ वाला रा, ये ऊपर जो रा लगता है ना अधूरा रा कहते हैं इसे, अधूरा रा। अच्छा देखो रा चार प्रकार से बनता है, कितने प्रकार से? चार प्रकार। एक तो ये बन रहा है ऊपर रेफ वाला, और एक जो ये जो होता है ना नीचे ये पूरा रा होता है, एक ऐसे ही रा आता है सीधा, एक जो होता है ना ये खड़ी पाई जिनमें नहीं होती उनके पीछे नीचे जो लगता है ये इस तरीके ये भी रा होता है। देखो यहाँ पे ये रा आ रहा है, यहाँ पे ये रा आ रहा है रेफ वाला, इसमें नहीं है कबूतर में। आंसर हो जाएगा बी। ना समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, प्लीज़ शेयर करना ना वीडियो। आकाश का कौन सा पर्यायवाची है? आकाश का पर्यायवाची है व्योम। सर किसका पर्यायवाची है? तालाब का। बासव किसका पर्यायवाची है? कृष्ण जी का। उत्पल क्या है? कमल। अगर उत्पल के साथ एक कंफ्यूजन दे रहा है उपल, उपल होता है पत्थर का, ये भी याद रख लेना। आसपास, इसमें कौन सा समास है? आसपास द्वंद्व समास है। बीच में जो लग रहा है ना इसे योजक चिन्ह कहते हैं, योजक चिन्ह, ये पूछा जाता है। अच्छा चिन्ह कैसे शुद्ध लिखा जाता है ये बता दूं। चिन्ह इस तरीके से लिखा जाता है, हा आधा आता है ये, या तो ऐसे लिख सकते हो आप, या चिन्ह इस तरीके से लिख सकते हो, हा और नीचे ये लगा देते हो ना, ये पूरा हा है, पूरा ना है ये, ठीक है। हा आधा आता है इसमें, हा आधा आता है, ऐसे याद रखना चिन्ह में, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? द्वंद्व। इसमें दोनों पद प्रदान होते हैं, तीन प्रकार का होता है, इतरेतक, समाहार और वैकल्पिक। कर्मधारय में विशेषण विशेष होते हैं, द्विग में संख्यावाचक होता है। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा पुल्लिंग शब्द के रूप में प्रयोग हुआ है बताओ? पुल्लिंग कौन सा है इसमें? अच्छी किताब, अभिमान किया जा रहा है, शिक्षा अच्छी, बहस अच्छी है, अभिमान किया जा रहा है, ये है पुल्लिंग, ठीक है। अब इसमें बताना है कौन सा विकल्प सही है, ठीक है। अब इसमें ना दोनों आंसर माने थे, गौ का गौ भी मान लिया था, स्कूल का स्कूल हो, ये दोनों लगा लेना, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसमें अध्यापक कक्षा में पढ़ा रहा होगा, रहा होगा, मैंने कहा है ना होगा होगी किसमें आता है बताओ, होगा होगी किसमें आएगा, संदिग्ध में आता है, किसमें आता है, संदिग्ध में, कई बार बताया आपको, ठीक है। तो ये इसमें से ना चारों गलत हैं, आंसर बोनस में दिया गया है, तो इसमें क्या होगा, संदिग्ध, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसमें देखो current affairs क्वेश्चन है कि हाल ही में एक अध्ययन के अनुसार किस देश में दुनिया की सबसे खतरनाक सड़कें हैं। देखो सड़क पे ना कैसी सड़क है, खतरनाक सड़कें। देखो क्वेश्चन है आपका कि सबसे ज़्यादा खतरनाक सड़क, सड़कों पे ना लोग फ्री में ही जान दे देते हैं, कैसे, फ्री में ही मर जाते हैं, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, नेक्स्ट है सबसे ज़्यादा मिलिट्री डायरेक्ट इंडेक्स में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली कौन है, सबसे ज़्यादा परेशान कौन करता है दुनिया को, चाइना करता है, तो सबसे ज़्यादा अच्छी मिलिट्री किसके पास है, इसी के पास है, ठीक है। नेक्स्ट, अभी वन धन विकास योजना, वन धन विकास योजना में कौन है, मणिपुर। जिसके पास पैसे होंगे उसी के पास तो वन होगा, वन मतलब क्या है, ये पेड़ पौधे वाला। देखो क्षेत्रफल के हिसाब से ना, जैसे अगर पूरा एरिया देखा जाए कि सबसे ज़्यादा किसके पास है वन, तो मध्य प्रदेश है। अगर परसेंटेज वाइज देखा जाए तो मणिपुर है। मणिपुर में लोकटक झील है जिस पे क्या है, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, लाख बार पूछा गया, एक लाख बार कम से कम ये क्वेश्चन। उत्तराखंड में क्या है, उन्नीस सौ तिहत्तर में कौन सा नेशनल पार्क बना था यहाँ बताओ, उन्नीस सौ तिहत्तर में बना था, जिसमें कि टाइगर स्टार्ट हुए था, टाइगर प्रोजेक्ट, और वो कौन सा था, हेली नेशनल पार्क, कौन सा था, हेली, जिसमें रामगंगा नदी निकलती है, ठीक है, याद रखना ये भी। नेक्स्ट, अभी कहाँ पे चेस एकेडमी बनाई गई, चेस एकेडमी बनाई जाएगी उड़ीसा में, और उड़ीसा में ही क्या है, स्किल डेवलपमेंट सेंटर खुला है ना, ठीक है, याद रखना। और अच्छा, चेस की जो इंटरनेशनल एकेडमी ना, फिडे कहते हैं, जो रेगुलेट करती है चेस को, लॉस एंड स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। अच्छा, चेस डे बीस तारीख को मनाते हैं। अब बीस के आगे आपको बताना है कि महीना कौन सा है, किस महीने किस तारीख, ये पूछा जाता है बहुत ज़्यादा, याद रखना, ठीक है। और बिहार में क्या बनाया गया है, अभी बिहार में ओपन हुआ है क्या, डॉल्फिन सेंटर, कहाँ पे, पटना में। नेक्स्ट, इतने ही क्वेश्चन थे, तो प्लीज़ शेयर करना, मैंने अपना बेस्ट दिया है, बाकी आप लोग शेयर करके थोड़ा सपोर्ट कर सकते हो, क्योंकि आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कोई डाउट आए तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, बाकी अपना अपना ख्याल रखना। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।